नमस्कार, आप सबका बहुत स्वागत है एन ट्वेंटी सेवन भक्ति और AstroFriend Santosh Santoshi की इस खास चैनल पर। एक आउटडोर शूट आप लोग देख रहे हैं, एक दिव्य स्थान पर हम आप लोग को लेकर के आए हैं। ये दिव्य स्थान पूर्वी उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जनपद के तहसील सगड़ी, सगड़ी तहसील ग्राम दान शनिचरा, इस जगह पर हम उपस्थित हैं। ग्राम का नाम मैं बार-बार बोलूँगा, दान शनिचरा। ये आप लोग शब्द पकड़ लीजिए, दान शनिचरा, ये शनिदेव की कृपा से दान प्राप्त ग्राम है। जी हाँ, हम आज यहाँ पर शनिदेव के एक जागृत स्थान पर, स्वयंभू स्थान पर उपस्थित हैं। उद्देश्य कुछ और था, लेकिन आप लोगों के निमित्त कुछ आशीर्वाद देने के लिए मिला तो हृदय में आया क्यों ना आपको आशीर्वाद दिलवाया जाए। पूर्वांचल के लोगों को संभवतः यह जानकारी होगी, ये पहले से ही पता होगा, लेकिन तमाम हमारे भारतवर्ष के जो हमारे और दर्शक हैं, लगभग 50-55 लाख लोग, उनको इसके बारे में जानकारी नहीं है। अगर आप कभी आना चाहें तो इस जगह पर ज़रूर आएँ, बहुत जागृत स्थान है। अभी हम स्वतः दर्शन करेंगे, आशीर्वाद लेंगे और उसके बाद यहाँ के मुख्य पुजारी जो हैं श्री विंध्याचल मिश्र जी से अभी हम बातचीत करेंगे और यहाँ की महिमा के बारे में आपको बताएंगे। बहुत सारी जानकारियाँ आप तक देने वाले हैं। बने रहें आप हमारे साथ, देखते रहें एन ट्वेंटी सेवन भक्ति। इसके बारे में अभी हम पंडित जी से वार्ता करेंगे और ये स्पर्श करने पर बहुत, इसको जब हम छूते हैं, मैं अंकुर से कहूँगा हल्का सा स्पर्श कर यहाँ पर दिखाएं, ये दब रहा है। आप लोग देखेंगे तो ये दब रहा है। ये इसकी विशेषता है। इसके विषय में भी हम पंडित जी से जानकारी लेंगे कि आखिर इसके पीछे का आधार क्या है और वजह क्या है, किस तरह से ये इस प्रभाव में आता है। इसके बारे में पूरी विस्तृत जानकारी अभी तक मिलेगी। प्यार से बोलिएगा जय जय शनिदेव। नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। जय श्री ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः।
सिन्दूरं समर्पयामि। सिन्दूरं समर्पयामि। ओम संसस्याणं सिन्दूरं समर्पयामि। अक्षतं समर्पयामि। संसस्याणं समर्पयामि।
जी सर।
दिया में दे दीजिए।
ये अखंड दीप है जो यहाँ पर सदैव जलता रहता है, प्रज्वलित होता रहता है। इस दीप के भी दर्शन करके आप लोग अपने आप को धन्य कर सकते हैं। ये दिव्य दीप आप सबके जीवन में शनिदेव की विशेष कृपा प्रदान करे, ऐसे हम शनिदेव से प्रार्थना करते हैं। जिस मंदिर के बारे में अभी हमने विस्तृत जानकारी आपको दिया है, उस मंदिर के मुख्य पुजारी से अब हम आप लोगों का परिचय कराएंगे और पंडित जी से हम पूरी जानकारी लेंगे। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका एन ट्वेंटी सेवन भक्ति चैनल पर।
शनिदेवाय नमः।
आपसे अब हम जानना चाहेंगे पूरी विस्तृत जानकारी कि ये कैसे यहाँ तक शनिदेव स्थापित हुए, कैसे आप शनिदेव को यहाँ तक लेकर के आए हैं और कैसे हमारे दर्शक शनिदेव की कृपा प्राप्त कर सकते हैं और आज के भौतिक संसार में किस प्रकार से यहाँ बिना दक्षिणा के भी आप सेवा कर रहे हैं, ये मुझे बड़ा आश्चर्यचकित किया और भाव विभोर भी कर दिया है। तो सारी जानकारी हमारे दर्शकों को कृपया बताएं आप।
ये सब महान कृपा आपकी है और हमारे पूर्वजों की है, जो उन्होंने आज तक इस तरीके का सेवा भाव आज तक शुरू से और आज तक रखा है।
जी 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 बहुत बहुत ताज्जुब है, ताज्जुब है।
उसी क्रम में हम भी उसी क्रम में हम चल रहे हैं।
हम जानना चाहेंगे कि हाँ ये कैसे स्थापित हुए यहाँ पे शनिदेव आकर के।
जी जी। स्थापित हुए आप काफ़ी पुराने, पाँच छः सौ साल पहले की बात है, जब इस गांव का ना, नामकरण नहीं हुआ, उद्गम नहीं हुआ था, तब ये श्री शनिदेव महाराज जी जौनपुर का किला बन रहा था, तो वहाँ राजा अकबर के समय बन रहा था, तो उन्होंने कहा, वो दिन भर उनका किला बनता था उत्तरी दीवार, तो रात में गिर जाता था।
जी। हाँ।
राजा बहुत परेशान हुए, भाई क्या बात है, हमारा किला बन रहा है दिन भर और रात में हमारा उत्तरी दीवार गिर अपने आप गिर, पूरा दिन में बराबर बनता था, रात में गिर जाता था।
अपने आप गिर जाता था। अरे बड़ी बात है, ये भी चौंकने वाली बात।
कि कि क्या बात है।
हाँ।
तो उन्होंने तमाम विद्वानों से, इंजीनियरों से उस शोध करवाया, कोई नहीं बता पाया। तो ये हुआ कि मुनादी करवाए कि हमारे राज्य में किला बन रहा है, अगर जिस कारण नहीं बन पा रहा है, अगर कोई इसका उपाय कर देगा, बनवा देगा, तो उसको अच्छी सम्मान दिया जाएगा और नहीं तो उसको कारागार में डाल दिया जाएगा।
जी जी। वाह।
बहुत से विद्वान आए, उन्होंने बताया ऐसे बनवाए वैसे बनवाए, नहीं सफल हो पाए तो उनको कारागार में डाल दिया।
जी जी। अच्छा।
यहाँ के हमारे पंडित जी थे, इस गांव के हमारे पूर्वज थे श्री तुलसी मिश्र जी, वो गए, उन्होंने शोध करके बताया कि आपकी उत्तरी दीवार पे निर्धारित जगह पे इतने फुट नीचे दो शिला है, एक करारिया वीर का और एक शनिदेव का।
अच्छा अच्छा अच्छा।
उसको निकलवाया, उसके बाद दीवार बनवाया, बन गया, उनका किला तैयार हो गया।
राजा जी को पंडित जी को उचित सम्मान दिया, दान दक्षिणा दिया।
जी जी।
पंडित जी ने वही कहा कि देखिए, अगर हमको वाकई हमारा उचित सम्मान देना चाहते हैं तो हमारा उचित सम्मान सबसे पहला है कि जिन विद्वानों को आपने कारागार में डाला है वो उनको रिहा करिए, वो हमारा सबसे बड़ा सम्मान होगा।
वाह। वाह, बहुत बढ़िया।
तो उन्होंने उनके कहने पर उन विद्वानों को रिहा कर दिया।
अब समझ में आ गया कि आपका भाव इतना पवित्र क्यों है, क्योंकि आपके पूर्वज ऐसे रहे।
हाँ। जी।
जी जी, बहुत बढ़िया।
तो रिहा कर दिए। फिर ये हुआ कि अब क्या होगा, इन दो शिलाओं का क्या होगा? तो दो शिलाओं का ये हुआ कि एक करारिया वीर जो हैं यहीं रहेंगे किले के पास ही, जो आज भी विद्यमान है वहाँ करारिया वीर के नाम से, जौनपुर जौनपुर में करारिया वीर के, और उनको भी सिंदूर तेल ही चढ़ता है।
अच्छा। जौनपुर में। दर्शकों को ये बता दूं मैं कि जौनपुर के जो लोग हमारे हैं वो लोग जान सकते हैं कि पंडित जी की बातों में कितनी प्रामाणिकता है। आज भी करारिया वीर वहां पर सिंदूर और तेल ही पाते हैं, एक तरह से शनिदेव के ही वो भाई हैं वो।
जी जी। भाई जी जी। और फिर ये हुआ कि शनिदेव का क्या होगा, तो शनिदेव की महिमा के बारे में सभी लोग जानते हैं।
जी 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 बिल्कुल।
तो ये हुआ कि इनको आप सूर्योदय से प्रारंभ करिए और जहाँ सूर्यास्त होता है वहाँ इनको रख दीजिए, स्थापित कर दीजिए।
जी।
तो वहाँ से उत्तर दिशा में ये लोग आए तो यहीं गांव के बाहर सीवान में रख, वहाँ शाम हो गई तो उनका राजा का माया लाव लश्कर सहित रुक गया, वहीं रख दिए, अपना लोग चले गए।
अच्छा। जी।
बहुत दिन तक वहाँ रहे, पूजा अर्चन होता रहा उस जमाने में उस तरीके से जैसा रहा उस जमाने की व्यवस्था जो रही।
जी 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 जी। बिल्कुल।
फिर का इसके बाद फिर हमारे जो विद्वान थे, पंडित जी थे, पूर्वज हमारे रहे, तो हुए कि ज़रा सा उधर साफ सफाई, गंदगी, जानवर वगैरह वैसे फेंके जाते थे लोग, निकार वगैरह।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो ये हुआ कि इनको ज़रा सा अपने बगल में लाया जाए, सुबह शाम पूजा अर्चन भी होगा, बगल में रहेंगे तो दिया बाती पूजन अर्चन होता रहेगा, लोगों का कल्याण होता भी उसी बहाने होता रहेगा।
हाँ हाँ हाँ। पूजन सम्मान होता रहेगा। जी जी।
तो फिर आए, फिर यहाँ इनका स्थापना हुआ, इनके नाम से नामकरण हुआ इस गांव का।
स्थापना
उसी में जो इस इलाके का राजा रहा उन्होंने इतनी ज़मीनों को दान में दे दिया।
वाह वाह वाह।
और मुगल शासन से ही सन उन्नीस सौ इकहत्तर तक इस गांव का लगान माफ हो गया।
ये देखिए, ये शनिदेव की कितनी बड़ी कृपा होती है कि 1971 तक इस गांव के लोग राजस्व कर आदि नहीं देते थे।
नहीं देते थे।
ये शनिदेव की बहुत बड़ी कृपा है।
जी।
जब उनकी कृपा होती है, जो अभी हमने पूछा कि यहाँ पर दान दक्षिणा के लिए पात्र नहीं है, जब शनिदेव पहले से ही इतना दे रहे हैं तो यहाँ सच में आवश्यकता कहाँ है आखिर।
जी जी। जी।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
उसके बाद तमाम क्रियाकलाप चलते रहे, कोई इनके सामने से वाहन लेके नहीं आता है, नहीं जाता है।
अच्छा।
समय के साथ साथ परिवर्तन हुए हैं, लेकिन प्रायः ये देखा जाता है कि इनके सम्मान में इनके सामने से कोई आन आन पास नहीं होते हैं।
हाँ हाँ हाँ। जी जी। राजा है ये कौन है? अब राजा के सामने वैसे ही कोई नहीं है।
जितना संभव हो सकता है ज़माने और समय के अनुसार आप लाज लिहाज करते हैं।
जी जी। समय के अनुसार।
जो जितना इनका अनुकरण कर ले सम्मान में जितना जो अपने आप को दुरुस्त कर लेता है, वो उतना ही इनका कृपा पात्र बना रहता है।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अच्छा अब दो तीन जानकारी और हम आपसे प्रश्न करेंगे।
जी जी।
बड़ा विस्तार से आपने बहुत प्यार से बताया सब कुछ बहुत, और सबसे खुशी की बात है कि बहुत भावनात्मक रूप से आप कनेक्टेड हैं, बहुत प्रसन्न हो रहा हूँ मैं। और ये बताएँ कि जैसे कोई दर्शक अगर हमारा जो इस समय इस कार्यक्रम को देख रहा है, अगर वो यहाँ पर शनिदेव की कृपा पाना चाहता है, आना चाहता है, तो कैसे आना चाहेगा, कैसे आएगा वो?
वो
राजमार्ग से कैसे आ सकता है या वायु मार्ग से कैसे आ सकता है?
अब आप समझ लीजिए वायु मार्ग से आना चाहेगा तो वो तो बनारस में आप लैंड करेंगे।
अच्छा, नियरेस्ट एयरपोर्ट बनारस है,
हाँ नियरेस्ट हाँ अब आजमगढ़ में
यहाँ भी प्रस्तावित है।
बाकी आजमगढ़ है।
चूँकि आजमगढ़ बन ही गया है तो अब जब शुरू होगा तो इसका मतलब जिला ये आजमगढ़ है, तहसील सगड़ी है और थाना बिलरियागंज में ये पड़ता है।
जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, थाना बिलरियागंज है।
थाना बिलरियागंज में ये आजमगढ़ से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पे ये स्थान पड़ता है, दान शनिचरा।
तो आजमगढ़ से ये लगभग कितना किलोमीटर है? स्थान है दान शनिचरा।
आप बाई बिलरियागंज होते, आजमगढ़ से बिलरियागंज होते हुए या बिलरियागंज से आजमगढ़ से जीएनपुर होते हुए आइए।
अच्छा अच्छा। अच्छा, अगर गोरखपुर से कोई आना है?
गोरखपुर से आना चाहते हैं तब भी वो जीएनपुर आए, जीएनपुर से आए।
जीएनपुर हो गया। अच्छा अच्छा अच्छा।
अंबेडकर नगर से आना है तो वो सुल्तानपुर, राजे सुल्तानपुर, महाराजगंज होते हुए आए।
हम लोग हम लोग तो वहीं से हैं, अंबेडकर नगर के ही हम तो हैं।
जी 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 जी।
अच्छा अच्छा, आना बहुत आसान है और बिल्कुल चार पहिया से हम लोग आए हैं।
तो ऐसे आप आ सक आना।
देखिए गाड़ी से आए हैं तो गाड़ी मतलब रास्ता बहुत अच्छा है, आप दो पहिया चार पहिया से आ सकते हैं शनिदेव की कृपा के लिए।
जी जी।
और जैसा कि इनके सामने आपको बिल्कुल गाड़ी से उतर करके सम्मान करके आना है।
जैसे जी जैसे कि आप भक्तजन या तमाम लोगों में ये होता है कि शनिदेव बहुत विचित्र देवता हैं, बहुत क्रूर देवता हैं। न्याय के मामले में या न्याय प्रियता के मामले में वो अपने पिता को भी नहीं बख्शते हैं। तो फिर आप और हम या आम सामान्य जसमान जनमानस की क्या बिसात है?
बहुत बड़ी बात आपने बताया और इस चीज को हम बिल्कुल एक ज्योतिषी के रूप में हमसे बेहतर कौन जानेगा। इतने वर्षों से मैं खुद इस बात को तस्दीक करता हूँ कि शनिदेव सबसे सकारात्मक शक्तियों के द्योतक हैं। शनिदेव सृष्टि के संचालक हैं। रात हमने काले रंग को अभी कुछ दिन पहले ही सबसे शुभ करार दिया था। कारण इसके पीछे था, इस सृष्टि का प्रादुर्भाव ही काले से होता है।
हम्म।
काला एक अनंत है, इसका कोई अंत ही नहीं है। इसमें सब कुछ समा जाता है, चाहे वो पीला हो, चाहे हरा हो, चाहे लाल हो, चाहे जो हो, तो यहीं पर सब कुछ आ जाता है। और काल पुरुष की कुंडली में हर किसी के बारे में मैं बता दूं, शनिदेव कर्मेश हैं, कर्म फल के दाता हैं। आप जो भी कर्म करेंगे, चाहे अच्छा या बुरा, उसका जो परिणाम मिलता है, तो कर्मेश और लाभेश, दशमेश और एकादशेश, ये शनिदेव ही होते हैं। शनिदेव ही आपको फल देते हैं और किसी को फल देने का अधिकार प्रकृति ने नहीं दिया है। ईश्वर तो बहुत दूर की चीज है। तो बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी, आपने हम सबको आशीर्वाद दिया, शनिदेव की कृपा दिलवाए, हम बहुत आभारी हैं। मित्रों, आप, आप, आप लोगों से भी हम अनुरोध करेंगे कि अगर आप लोग कभी भी इस जगह पे आना चाहते हैं, यहाँ पर शनिदेव की कृपा पाना चाहते हैं, तो आपके पास बहुत बड़ा अवसर है आने का, मिलने का। एन ट्वेंटी सेवन भक्ति के हमारे जितने भी दर्शक हैं, AstroFriend Santosh Santoshi के जितने फॉलोअर हैं, वो सब लोगों से हम अनुरोध करेंगे कि आप कभी भी इस क्षेत्र में आएँ, पूर्वांचल में आजमगढ़, गोरखपुर, अंबेडकर नगर, जौनपुर, कहीं भी आसपास का एरिया है। ये, ये दान शनिचरा गांव का नाम आप लोग याद रखिएगा, वैसे नीचे टिकर पे भी चल रहा है, दान शनिचरा ये गांव का नाम है। आप यहाँ पर आइए और, अ, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद लीजिए। धन्यवाद। जय जय शनिदेव।